नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर एक बार स्वागत है एक और महत्पों आयरवेदिक जानकारी के साथ जी हाँ दोस्तों आज मैं आपके लिए कैसी जानकारी लेका आया हूँ जिसको जानकर आप दंग रहे जाएंगे आप अपने शरीर में हो रहे विटाइमिन की कमी को सिर्फ अपने चेहरे के संकेतों सही पैचान सकते हैं जी हाँ शरीर में विटाइमिन की कमी के कारण बोड़ी के कई सिस्टम दो रुख जाते हैं जिनके कारण आपको कई परिशानिया जेलनी पड़ती हैं इसके लिए ये बहुत जरूरी है कि शरीर में विटाइमिन्स की कमी कभी न हो लेकिन अक्सर लोगों को पता भी नहीं चलता और उनके शरीर में किस विटाइमिन्स कमी हो रही है ये भी उन्हें अंदाजा नहीं कारण विटाइमिन्स A की कमी से इसकिन स्केली और ड्राइ हो जाती है इसके लावा होट ड्राइ होकर फटने लगते हैं इसकी कमी को पूरा करने के लिए डाइट में अंडे मीट गाड़ा दूद और क्रीम को शामिल करें इससे ये समस्या खतम हो जाएगी आपको बता दें विटाइमिन्स D की कमी के क्या लक्षन है इस विटाइमिन्स की कमी जादतर शाकाहरी लोगों में होती है इसकी कमी होने पर इसकिन पर रेशेस और खुझली होने लगती है इसके लिए आपको अंडे और सॉल्ट फिस्ट का सेवन करना चाहिए विटाइमिन E और C के चहरे पर कौन कौन से लक्षन दिखाई देते हैं यह शरीर में पड़ती रोधक शंता को मजबूत बनाकर एलर्जी और इंफेक्शन जैसे समस्याव से बचाता है इसकी कमी होने से चेहरे पर जुरिया और लाल रंके दाने होने लगते हैं शरीर में इसकी कमी होने पर जादा से जादा गेहूं, सूरज मुखी का तेल, मूम फली, फलीया और ब्रोकली का सेवन आपको करना है जिससे यह समस्याव की खतम हो जाएगी आपको मता दें, विटाइमिन B2 की अगर आपके शरीर में कमी है तो उसका चेहरे पर क्या असर पड़ता है? मुख के कोने पर दरारें और चेहरे पर लाल रंके दाने निकल कर आजाते हैं विटाइमिन B2 की कमी की ये संकेत हैं इसके लिए अपने भोजन में दूद, पनीर, दही और अनाज, हरी सब्चिया, अंडे तथा मास का सेवन आपको करना चाहिए जी हाँ दोस्तो अगर आपके शेरी में B6 की कमी है तो उसका चेहरे पर कौन-कौन से संकेत दिखाय देते हैं इसकी कमी से चेहरे पर सफेद धब्बे पढ़ने लगते हैं और इसकी इनमे सूजन भी आ जाती है इस विटामिन की कमी को पूरा करने के लिए मचली, मास, अंडे, दूद, मश्रूम और नट्स का सेवन जरू करें जिससे ये समस्य आपको कभी नहीं होगी जी हाँ दोस्तों ये थी आज की जानकारी आप आने वाली और भी मेकपॉंट जानकारियों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए धन्यवाद